नमस्कार। विद्यार्थियों, आज आर्थिक विकास, आर्थिक वृद्धि एवं विकास economic growth and development theory policy problems जो हमारा पेपर एमए प्रीवियस में और बीए सेकेंड ईयर में चल रहा है, इस पेपर के तहत मैं आज एक महत्वपूर्ण विषय के बिंदु पर चर्चा करना चाहूँगा कि आर्थिक विकास की कौन-कौन सी अवस्थाएँ रही है और इन अवस्थाओं में अर्थव्यवस्था किस प्रकार से संचालित होती रही है। तो विकास की विभिन्न अवस्थाएँ, समय के साथ साथ विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने अपने अपने ढंग से आर्थिक विकास की अवस्थाओं का उल्लेख किया कि किस किस स्थिति में अर्थव्यवस्था की कौन-कौन सी अवस्था मानी जा सकती है। और इसके संदर्भ में प्रोफेसर रोस्टो के जो विकास संबंधी अवस्थाएँ हैं वह हमारे कोर्स का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। रोस्टो के आर्थिक विकास की अवस्थाएँ आप सभी विद्यार्थियों को अच्छी तरह से तैयार करनी चाहिए। आज मैं आर्थिक विकास की अवस्थाओं की सामान्य जानकारी देते हुए रोस्टो के आर्थिक विकास के संबंध में आपको विस्तृत जानकारी प्रदान करूँगा। तो विद्यार्थियों, आर्थिक विकास के संबंध में रोस्टो ने पाँच अवस्थाएँ बताई। रोस्टो से पूर्व के जितने भी अर्थशास्त्री थे जिन्होंने विकास की अवस्थाओं के अंतर्गत, जैसे कि प्रोफेसर एडम स्मिथ जिन्हें अर्थशास्त्र का जनक कहते हैं, उन्होंने विकास में आखेट, चारागाह, कृषि, वाणिज्यिक एवं विनिर्माण का क्रम रखा कि इस प्रकार से अर्थव्यवस्थाएँ हैं जो प्राचीन समय से लेकर समय के विभिन्न अंतरालयों में आगे बढ़ती जाती है। इसी प्रकार जर्मन ऐतिहासिक संप्रदाय के एक अर्थशास्त्री हुए फ्रेडरिक लिस्ट, इन्होंने जो विकास का क्रम में बताया, सबसे पहले जंगली अवस्था यानी सेवेजरी, इसके बाद की जो द्वितीय अवस्था बताया चारागाह अवस्था पेस्ट्रोल स्टेज, तीसरी अवस्था इन्होंने एग्रीकल्चर स्टेज कहा जहाँ कृषि कार्य में संलग्नता लोगों की बढ़ती जाती है। चौथी अवस्था फ्रेडरिक लिस्ट के अनुसार कृषि एवं विनिर्माण की है, यानी एग्रीकल्चर के साथ साथ जो है वह मैन्युफैक्चरिंग कार्य भी होने लगता है। और विकास की पांचवी अवस्था है वाणिज्यिक अवस्था की बात कही। तो फ्रेडरिक लिस्ट, एडम स्मिथ के अलावा विकास की अवस्थाओं को हिडलर ब्रांड ने भी अपने हिसाब से विकास की कुछ अवस्थाओं की बात की। इसके अलावा ग्रास, कॉलिन क्लार्क आदि अर्थशास्त्रियों ने विकास की विभिन्न स्टेजेज की चर्चा की है। हमारे सिलेबस का मुख्य बिंदु है रोस्टो द्वारा आर्थिक विकास की अवस्थाएँ।
आर्थिक विकास की अवस्थाओं के ऐतिहासिक क्रम में एक अमेरिका के प्रमुख अर्थशास्त्री WW Rostow ने अपनी पुस्तक the stage of economic growth में विकास की पाँच अवस्थाएँ बताई है, जिसमें पहली अवस्था, जैसा कि आप इस कागज़ में आप नोट की हुई है, परंपरागत समाज या ट्रेडिशनल सोसाइटी की बात कही गई है। दूसरी अवस्था है स्वयं स्फूर्ति से पूर्व की अवस्था, the pre conditions for the take off stage, या कह सकते हैं प्री टेक ऑफ स्टेज। तीसरी अवस्था है स्वयं स्फूर्ति की दशा, द टेक ऑफ स्टेज. चौथी है परिपक्वता की अवस्था, ड्राइव टू मैच्योरिटी, और पांचवी है उच्च जन उपयोग की अवस्था, the high stage, the stage of high mass consumptions. तो हम एक एक स्टेज की रोस्टो ने किस प्रकार व्याख्या की, इसके बारे में आपसे चर्चा करना चाहते हैं। सबसे पहले लेते हैं परंपरागत समाज की अवस्था। तो उनके अनुसार इस समाज में परंपरागत तकनीकी का प्रयोग किया जाता है और यह जो इसमें जो विशेषता देखी जाती है, रोस्टो का कहना है कि यह समाज जहाँ न्यूटन से पूर्व के विज्ञान और तकनीक पर आधारित उत्पादन फलन कार्य करता है, दृष्टिकोण भी इसमें संकुचित होता है। यह परिवर्तन रहित और जड़ समाज होता है, जिसमें सामाजिक रीति रिवाज, सामाजिक मूल्यों में परिवर्तन आदि में कर पाना संभव नहीं होता। दूसरी विशेषता, कृषि यहाँ का मुख्य व्यवसाय होता है। इस अवस्था में राज्य की आगम जो है, आय है, वो भूमि द्वारा होती है। सामाजिक संरचना, पारिवारिक एवं जातिवाद संबंध मजबूत होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं और पर्यावरण पर इन पर अधिक निर्भरता रहती है। दूसरी स्टेज जो बताई रोस्टो ने वह है स्वयं स्फूर्ति के पूर्व की अवस्था। विकास की ये दूसरी अवस्था रोस्टो बताते हैं। इसमें सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक संरचना में आधारभूत परिवर्तन होते हैं। इन्होंने जो मुख्य विशेषता इस बात बताई वह है कि दृष्टिकोण में परिवर्तन आते हैं, वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग और तकनीकी में सुधार होता है, जोखिम सहन करने की योग्यता बढ़ती है, लाभ प्राप्त करने की इच्छा रहती है और कर प्रणाली और वित्तीय प्रणाली का भी इस अवस्था में विकास होता है। रोस्टो के अनुसार 1948 में जर्मन क्रांति और जापान ने सन अठारह सौ अड़सठ का मीजी पुनर्जागरण और चीनी की साम्यवादी शक्तियों का विजय और भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति इस, इस अवस्था के उदाहरण कहे जा सकते हैं। और रोस्टो जो है इसे अल्पकालीन स्टेज कहते हैं। ये दो दशकों में लगभग अवस्था को कोई भी राष्ट्र है वो पार कर जाता है। रोस्टो ने तीसरी बताई है स्वयं स्फूर्ति का अवस्था, द टेक ऑफ स्टेज. इस टेक ऑफ स्टेज में जो जो विशेषताएं दिखती है उसमें रोस्टो का कहना है कि इन क्षेत्रों द्वारा उत्पादित वस्तुओं की समर्थ मांग में होने वाली वृद्धि तीव्र होती है। इन क्षेत्रों में पूंजी का अधिक प्रयोग किया जाने लग जाता है। अर्थव्यवस्था जब इस क्षेत्र में आती है तो उत्पादन में नवीन तकनीकियों का प्रयोग होता है।
बचतों को विनियोग की और गतिशील किया जाता है, यानी बचत है जो प्रोडक्टिव क्षेत्र में लगने लग जाती है और विकास की इस अवस्था के मुख्य क्षेत्रों में विकास से अर्थव्यवस्था के अन्य क्षेत्रों में उत्पादकता में वृद्धि होने के उदाहरण भी देखने को मिलते हैं। रोस्टो के अनुसार अर्थव्यवस्था के मुख्य क्षेत्र तीन माने गए हैं, प्राथमिक वृद्धि, पूरक वृद्धि और व्युत्पन्न वृद्धि क्षेत्र इस तीसरी स्टेज में दृष्टिगोचर होते हैं। फिर रोस्टो ने चौथी अवस्था बताई है, वह परिपक्वता की अवस्था, ड्राइव टू मैच्योरिटी। समाज या अर्थव्यवस्था की ये चौथी अवस्था जो है वह स्वयं स्फूर्ति अवस्था यानी टेक ऑफ स्टेज के बाद की अवस्था होती है। रोस्टो के अनुसार इस स्टेज में संपूर्ण आर्थिक क्रियाओं पर आधुनिक तकनीक जो है उसका प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगता है। नई तकनीक की खोज होने लगती है, नए नए उद्योग धंधे इस अवस्था में फलने फूलने लगते हैं। कोयला, लोह इस्पात और भारी इंजीनियरिंग वस्तुओं के स्थान पर मशीन, रसायन और विद्युत यंत्रों का प्रयोग होने लगता है। राष्ट्रीय आय में 10 से 20 प्रतिशत भाग विनियोग होने से प्रतिव्यक्ति आय में भी तेज़ी से वृद्धि होने लगती है। और रोस्टो मानते हैं कि इस स्टेज में ब्रिटेन 1850, यूएसए 1900, जर्मनी 1910, रूस 1950, स्वीडन 1930 में इस स्टेज तक पहुँच गया था। और फिर आ, उनका ये कहना है कि जो चौथी अवस्था है इसके अंतर्गत राष्ट्रीय आय में कृषि में प्रतिशत में कमी आती है, ग्रामीण जनसंख्या का अल्प प्रतिशत एवं शहरीकरण की तरफ बढ़ती होती है। कहने का मतलब है कि शहरीकरण बढ़ने लगता है इस अवस्था में। आधुनिक तकनीक के प्रयोग से उत्पादन तेज़ी से बढ़ने लग जाता है, श्रमिकों में जागरूकता होने लगती है, उनके संगठन बनने लगते हैं और विदेशी व्यापार में भी वृद्धि होती है। तो इस प्रकार यह स्टेज रोस्टो ने चौथी बताई। और पांचवी स्टेज जो रोस्टो कहते हैं विकास की पांचवी अवस्था है, वह अत्यधिक जन उपयोग उपभोग की अवस्था, stage of high mass consumption. Rostow कहते हैं कि उच्च जन उपभोग की अवस्था में टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुओं का प्रयोग बढ़ता है। व्यक्ति की प्रति व्यक्ति आय इतनी अधिक हो जाती है कि जीवन निर्वाह हेतु आवश्यक खाद्यान्न, वस्त्र एवं आवास की समुचित व्यवस्था करने के पश्चात उच्च उपभोग की वस्तुएँ जैसे रेफ्रिजरेटर, धुलाई की मशीन, मोटर कार आदि को क्रय करने की व्यक्ति महसूस करने लगता है। तो इस प्रकार यह एक विकास की उच्च अवस्था रोस्टो बताते हैं। अमेरिका के ने इस अवस्था में 1913-14 में से छियालीस, उन्नीस सौ छियालीस छप्पन काल का जो अवधि है अमेरिका की, वह हाई मास कंजम्पशन अवस्था को रोस्टो मानते हैं। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार आर्थिक विकास की पांच अवस्थाएं जो रोस्टो ने बताई, इसे आप अच्छी तरह से तैयार करें और नोट कर लें, क्योंकि यह जो है वह हमारे BA सेकेंड ईयर का पेपर प्रथम आर्थिक विकास, वृद्धि और प्लानिंग वाला है, उसमें भी सिलेबस में है और MA प्रीवियस के सिलेबस में भी है। अतः दोनों कक्षाओं के विद्यार्थी इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से तैयार करें। धन्यवाद। आगे की वीडियो में हम और अर्थशास्त्र के किसी विषय पर इस तरह से चर्चा करेंगे और आपके कोई संबंध में कोई भी यदि समस्या आती है समझने में तो आप फ़ोन करके संपर्क करें। धन्यवाद।